नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं आपका खुद का चैनल INDIAN BIKE. दोस्तों, वीडियो के आखिर में आप डिस्क्रिप्शन को ज़रूर पढ़ो, वहां पर आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा। साथ ही आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि जब भी मैं कुछ नया वीडियो डालूँ आपको साथ ही साथ वो नोटिफिकेशन मिल जाए दोस्तों। तो आइए दोस्तों, हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
Suzuki Gixxer SF 150cc bike BS6 FI, colour metallic triton blue. तो इस बाइक में आपको जो फीचर्स मिलता है उसे आप थोड़ा ध्यान से सुनो। Ultra light and robust 150cc engine, aerodynamic design, ABS, fuel injection technology, LED headlamp, clip on handlebar, split seat, digital instrument, twin muffler, LED tail lamp, rear tyre hugger, stiffer front suspension, wider tyre, split seat and grab rail. इस बाइक को शोरूम में ख़रीदने के बाद आपको कुछ एक्स्ट्रा एक्सेसरीज भी मिलेगा, उसे भी आपको अलग से ख़रीदना होगा, उसे भी थोड़ा आप ध्यान से सुन लो। Tank graphic, DC socket for mobile charger, seat cover, tank protector, smoked visor, saddle bag. तो ये छः चीज़ है जो आपको अलग से ख़रीदना होगा शोरूम में। अगर आप चाहो तो आप खरीद सकते हो, आपके ऊपर कोई प्रेशर नहीं दिया जाएगा ख़रीदने के लिए। दोस्तों, ये वीडियो मैं बना रहा हूँ मेरे खुद का डिस्ट्रिक्ट मुर्शिदाबाद डिस्ट्रिक्ट बहरमपुर शोरूम में। तो ये जो शोरूम है इसका नाम है श्री सुजुकी। यहाँ पर मैंने सारा वीडियो बनाया है हर एक मोटरसाइकिल का जो सुजुकी का है। तो दोस्तों, आप इस शोरूम पे ज़रूर विजिट करो और आप टेस्ट राइड भी करके देखो। मुझे उम्मीद है उनका बिहेवियर आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए दोस्तों, इस बाइक में और क्या है हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। बाइक की फ्रंट साइड में देखिए, telescopic front fork with 41 mm dia longer front fork का इस्तेमाल किया गया है, जिससे राइडर को झटका कम लगे। और देखिए यहाँ पर आपको एबीएस मिलता है, सिंगल चैनल एबीएस है, बाइब्री कंपनी का एबीएस का यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है। देखिए सिंगल चैनल एबीएस है, बाइब्री लिखा गया है यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको सेंसर मिलता है दोस्तों, ये यहाँ से ही काम करेगा। ये रीडर है जो आरपीएम को हमेशा रीड करता रहता है। और ये डिस्क साइज है फ्रंट में 260 mm डिस्क विथ आपको एबीएस मिलता है। और ये जो टायर पे आप देख रहे हो रिम पे, ये इसे पिन स्ट्रिप कहा जाता है, ये भी बहुत ही बेहतरीन है देखने में। और टायर के बारे में अगर मैं आपसे कहूँ तो आपको मिलता है hundred by eighty seventeen inch radial tyre मिलता है फ्रंट साइड में। और ये ब्रास्ट फिनिश आपको एलॉय व्हील मिलता है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो फ्रंट साइड में काफ़ी सारा काम यहाँ पर किया गया है, जिससे राइडर को एक मज़ा मिले राइडिंग करते समय। बाइक की रियर साइड में swing arm monoshock 7 step adjustable suspension की इस्तेमाल किया गया है और ये बिल्कुल रेड कलर में है, जिससे आंखों में पड़ता है दोस्तों।
बाइक की रियर साइड में दोस्तों आपको एबीएस तो नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पर भी बाइब्री ब्रेकिंग सिस्टम का इस्तेमाल किया गया है। देखिए यहाँ पर कोई एबीएस नहीं है। जो डिस्क साइज़ है वो है 240 mm और ये टोटल बाइब्री सिस्टम है। देखिए, और यहाँ से भी आप देख सकते हो काफ़ी चौड़ा है, 240 mm डिस्क है पीछे। ऑन ब्रेकिंग टाइम ये डिस्क आपको कॉन्फिडेंस देगा। और अगर मैं आपको टायर के बारे में कहूँ तो आपको रियर साइड में मिलता है 140 by sixty seventeen inch wider radial tyre. देखिए कितना वाइडर है, कितना चौड़ा है टायर। और ये है इसका एक मड गार्ड। और अगर हम इस तरफ से देखते हैं दोस्तों, देखिए आपको मिलता है एक सॉलिड मेटल बिल्ड साड़ी गार्ड और एक मिलता है आपको चेन गार्ड। देखिए चेन गार्ड है और इसे रियर हगर कहा जाता है, जिससे कीचड़ नहीं छिटकेगा। और ये बिल्कुल मेटल है साड़ी गार्ड। आप यहाँ पे एक फुट रेस्ट लगा सकते हो। और यहाँ पर टायर प्रेशर मेंशन किया गया है, आपको हमेशा यही प्रेशर रखना है ताकि ब्रेकिंग आपको बेहतर मिले। इस बाइक में आपको ओ रिंग चेन दिया गया है for long life. Every 500 kilometre के बाद आपको इसे ल्यूब करना है। बाइक की साइलेंसर तो एकदम न्यू है क्योंकि ये बी एस सिक्स मॉडल है, लेकिन इसका जो लुक है वो बिल्कुल बी एस फोर जैसा ही है। इसमें आपको ट्विन मफलर मिलता है, वो भी क्रोम के साथ। और दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको एक हॉर्न मिलता है, सिंगल हॉर्न। और ये जो हिस्सा आप देख रहे हो ना ऊपर से नीचे तक, देखिए इससे जो टोटल हवा है वो बिल्कुल इंजन में जाएगा। इससे इंजन का परफॉर्मेंस और भी ज़्यादा बेहतर होगा। इसे कहा जाता है सुजुकी इको परफॉर्मेंस, मतलब कि A C P. Zero to hundred just fifteen point eight second. इसमें आपको जो इंजन दिया गया है four stroke single cylinder air cooled S O H C two valve A five B S six engine. Displacement है इस बाइक की 155 CC, max power 13.6 PS at the rate 8000 RPM, max torque 13.8 newton metre at the rate 6000 RPM, bore 56 mm, stroke 62.9 mm, starting system electric. और यहाँ पर देखिए आपको गियर देखने को मिल जाएगा, इसमें 5 गियर है, 1 डाउन 4 अप। और इसमें आपको ट्रांसमिशन टाइप मिलता है 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन। इसमें इलेक्ट्रिक का जो इस्तेमाल किया गया है वो है maintenance free 12 volt 3 A H battery, single stand और double stand with rider footrest और क्विक शिफ्ट गियर। हाँ दोस्तों, इस बाइक की जो गियर शिफ्टिंग है वो बहुत ही क्विक है। और यहाँ पर देखिए आपको मिलता है हैंडल इंड वेट बार, जो बहुत ही बढ़िया है, फुल मेटल का है। साथ ही यहाँ पर ग्रिप भी आपको बढ़िया मिलता है। इसका फिनिशिंग भी बहुत ही खूबसूरत है। देखिए और स्विच सिस्टम में अगर मैं कहूँ तो हाई क्वालिटी स्विच का यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है। देखिए हाई बीम और ये लो बीम, साइड इंडिकेटर्स और यहाँ पर है हॉर्न। ये साइड इंडिकेटर स्विच है और इस तरफ आपको येलो कलर में पास स्विच दिया गया है। और इसका जो क्लच है बहुत ही सॉफ्ट क्लच है, बहुत ही सॉफ्ट। बाइक की राइट साइड में quick ABS braking system, handle in bar weight के साथ गुड ग्रिप और engine kill switch, on switch और सुजुकी इजी स्टार्ट सिस्टम यहाँ पर दिया गया है दोस्तों। और अगर आप यहाँ से देखते हो चाबी का जो सिस्टम यहाँ पर दिया गया है, यहाँ से ही ऑन होता है, ऑफ होता है और हैंडल भी लॉक यहाँ से ही होता है दोस्तों। आपको चाबी पे एम्बलेम भी मिल जाएगा सुजुकी का। और ये है फुल डिजिटल डिस्प्ले, यहाँ से सेट होता है और यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हो मीटर को। तो आइए दोस्तों हम जानते हैं इस मीटर में आपको क्या-क्या मिलता है विथ गो मैसेज के साथ। Speedometer, odometer, trip meter, fuel gauge, tachometer, show gear number, malfunction indicator, interval oil change time, side indicator, warning indicator, ABS indicator, high beam indicator, आपको सब कुछ मिलता है इसी डिस्प्ले में। तो मुझे लगता है कि ये डिस्प्ले बहुत ही खूबसूरत है दोस्तों मेरे हिसाब से। आप कमेंट करके नीचे ज़रूर कहो कि आपको कैसा लगा ये डिस्प्ले। और ये वीडियो प्योर 4K में है तो मुझे उम्मीद है कुछ भी नहीं मिस होगा आपके आंखों से। Both side front and rear आपको जो इंडिकेटर दिया गया है बल्ब इंडिकेटर है, auto headlight full LED headlamp आपको मिलता है दोस्तों। ऑटो हेडलाइट ऑन सिस्टम इसमें है, चाबी लगाते ही ये लाइट ऑन होगा। और देखिए क्रिस्टल क्लियर, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर साइड इंडिकेटर है जो रात में बहुत ही चमकेगा, बहुत ही रोशनीदार है। और ये क्या बैकलाइट है दोस्तों, मुझे बहुत ही पसंद है। ये बैकलाइट भी एक डीआरएल है देखिए, जो हमेशा जलता रहता है, जो नीचे का हिस्सा है। और आप जब ब्रेक पे पैर रखोगे तो कुछ ऐसा होगा, देखिए तो ये जल उठेगा। ये फुल एलईडी बैकलाइट है। तो दोस्तों आप कमेंट करके मुझे ज़रूर कहें कि आपको ये बैकलाइट कैसा लगा जिक्सर एफआई मॉडल की। और यहाँ पर देखिए आपको मिलता है fully digital speedometer, clip on handle bar, 12 litre petrol tank और आपको ये गाड़ी माइलेज देगा 50 किलोमीटर पर लीटर। और यहाँ पर आपको राइडर सीट और पिलियन सीट जो दिया गया है बहुत ही सॉफ्ट है। यहाँ पर देखिए आपको मिलता है एक split grab rail, full metal, LED backlight और बल्ब इंडिकेटर। और यहाँ पर आपको मिलता है एक नंबर प्लेट लाइट। इस बाइक की ग्राउंड क्लियरेंस है 165 mm, सीट हाइट 795 mm, कार्ब वेट 148 केजी। इस बाइक की अभी जो एक शोरूम प्राइस है दोस्तों मेरे डिस्ट्रिक्ट में, मुर्शिदाबाद डिस्ट्रिक्ट बहरमपुर सिटी में one lakh twenty seven thousand four hundred thirty two rupees.
सुजुकी इको परफॉर्मेंस और बाइक की एरोडायनामिक शार्प डिज़ाइन आपको देता है 125 किलोमीटर की टॉप स्पीड। तो दोस्तों, आपको अगर ये छोटा सा अपडेट पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे साथ आप जुड़े रहिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए दोस्तों के साथ इस वीडियो को। थैंक यू दोस्तों।